डियर स्टूडेंट, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel sureshmsclasses में। आज की इस वीडियो में हम आपको योगात्मक अभिक्रिया के बारे में बताएंगे, जो कि यूपी बोर्ड परीक्षा कक्षा 10 में कई बार पूछा गया है। तो योगात्मक अभिक्रिया क्या है, इसको जानने से पहले जो है हम आपको बता दें कि इसके अन्य और भी नाम हैं। तो छात्र जो है इसमें कंफ्यूज रहते हैं और कई बार जो है योगात्मक अभिक्रिया से संबंधित प्रश्न आता है तो उसको जो है छोड़कर चले जाते हैं और समझ नहीं पाते कि योगात्मक अभिक्रिया क्या है। आज इस कंफ्यूजन को हम दूर करने वाले हैं। तो चलिए हम सबसे पहले योगात्मक अभिक्रिया की परिभाषा पढ़ते हैं। तो आपको परीक्षा में ऐसे हेडिंग बना लेना है, योगात्मक अभिक्रिया। तो इसकी परिभाषा है, जब दो या दो से अधिक पदार्थ आपस में जुड़कर एकल उत्पाद का निर्माण करते हैं उसे योगात्मक अभिक्रिया कहते हैं। तो ध्यान देना है, इसमें दो या दो से अधिक पदार्थ होते हैं, लेकिन उससे जो नया पदार्थ बनता है वो एक ही होता है, एकल उत्पाद होता है। इसी को आज हम आपको समझाएंगे, जैसा कि आप उदाहरण में देख रहे हैं। लेकिन इसको समझने से पहले हम आपको एक एग्जाम्पल और बताते हैं। जैसे यहाँ पे A plus B,
ये दो पदार्थ हैं।
ये आपस में क्रिया करेंगे तो एकल उत्पाद बनाएंगे। ये बनाएंगे ए बी, मतलब एक ही उत्पाद। ये होता है एकल उत्पाद। ये क्या होता है? एकल उत्पाद। तो एकल उत्पाद का ये निर्माण करते हैं। तो दो पदार्थ मिलकर एकल उत्पाद का निर्माण करते हैं, या दो से अधिक पदार्थ भी इसमें जो है मिलकर एकल उत्पाद का निर्माण करते हैं। कहने का मतलब इस अभिक्रिया में क्या होता है, दो पदार्थ या दो से अधिक पदार्थ आपस में संयोग करके एकल उत्पाद का निर्माण करते हैं। तो जैसे यहाँ पे A plus B plus C, A संयोग करेगा तो ए बी सी, जो उत्पाद बनेगा वो एकल उत्पाद होगा। इस तरह से जो है हम इसको समझेंगे। इसमें जब दो या दो से जब दो या दो से अधिक पदार्थ आपस में संयोग करके एकल उत्पाद का निर्माण करते हैं तो उसे योगात्मक अभिक्रिया कहते हैं। तो आप देख रहे हैं इसमें दो पदार्थ हैं और दो से अधिक पदार्थ भी हो सकते हैं, जैसा कि इसमें आपको बताए हैं। तो एकल उत्पाद का ये निर्माण करते हैं। तो इसमें उदाहरण में दिया भी है, यहाँ पे देख रहे हैं एक कार्बन जो है ऑक्सीजन से क्रिया करता है तो ये बनाता है CO2, यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड बनाता है। और दूसरा एग्जाम्पल है NH3, इसको कहते हैं अमोनिया, और HCl इससे संयोग करता है तो इसको HCl को क्या कहते हैं, हाइड्रोजन क्लोराइड, इससे क्रिया करता है तो ये बनाता है NH4Cl, यानी कि अमोनियम क्लोराइड बनाता है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं जो उत्पाद बन रहा है वो एकल उत्पाद ही बन रहा है। तो आपको ये बता दें कि योगात्मक अभिक्रिया को अन्य किन नामों से जाना जाता है, आपको बता रहे हैं। यहाँ पे हमने यह लिखा है नोट करके, योगात्मक अभिक्रिया का अन्य नाम योग अभिक्रिया, संयोजन अभिक्रिया तथा संकलन अभिक्रिया है। तो परीक्षा में जो है यह योगात्मक अभिक्रिया के नाम से पूछा, कभी कभी प्रश्न पूछा जाता है, कभी जो है योगात्मक अभिक्रिया, योग अभिक्रिया के नाम से प्रश्न पूछा जाता है, कभी कभी जो है संयोजन अभिक्रिया, कभी कभी जो है संकलन अभिक्रिया के करके एक क्वेश्चन पूछा जाता है। तो एक ही है, योग अभिक्रिया, संकलन अभिक्रिया, संयोजन अभिक्रिया तथा योगात्मक अभिक्रिया, ये सब जो है एक ही हैं। तो दोस्तों, अगर आपको योगात्मक अभिक्रिया की परिभाषा अच्छे से समझ में आ गया हो तो प्लीज एक लाइक कर दीजिएगा। अगर हमारे चैनल पे आप नए हैं तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन की घंटी को दबाना मत भूलिएगा, जिससे आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहे। जय हिंद।